This is Professor M H, और today in this video we will discuss the next section of office offences and penalty under GST, that is under section 123. तो अंडर सेक्शन 123 में क्या Offences है, क्या Penalty है, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। प्रीवियस वीडियो में हम लोग ने देखा था कि सेक्शन 122 के अंदर कौन-कौन से Offences थे और उनकी क्या-क्या Penalty थी, और एक नया सेक्शन इंट्रोड्यूस किया था GST के अंदर सेक्शन 122 सबसेक्शन A1, उसके बारे में भी हम लोग ने डिस्कस कर लिया था। अब हम लोग जो डिस्कस करने वाले हैं that is the next section under section 123। तो 123 सेक्शन क्या बोलता है? Offences and penalty under GST। तो ये बोलता है कि penalty for failure to furnish information return. तो ये सेक्शन ये बोलता है कि भाई अगर आपने Information return को फर्निश नहीं किया, अगर आपने Information return तो सबको पता है इनकम टैक्स रिटर्न होता है, GST return होता है, ये Information return क्या है? तो जो बंदे को बोला गया है कि भाई Information return फाइल करो, फर्निश करो, और आपने फेलियर कर दिया तो आपको Penalty लगेगी अंडर सेक्शन 123। तो सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि Information return क्या होता है। तो रिटर्न तो हमें सब पता है कि रिटर्न इनकम टैक्स का होता है, GST का होता है, लेकिन ये Information return ये हम लोग पहली बार सुन रहे हैं। तो Information return का ये मतलब होता है कि भाई जो कोई बंदा Information को रिटेन करके रखता है। अब एग्जाम्पल के तौर पे देखो, यहाँ पे मैं बताता हूं, पहले एक्सप्लेन कर देता हूं कि Information return means any person, कोई भी पर्सन है, कोई बंदा है, हु इज रिस्पॉन्सिबल, जो रिस्पॉन्सिबल है, क्या है, रिस्पॉन्सिबल है for maintaining of records of, कोई बंदा रिस्पॉन्सिबल है कोई रिकॉर्ड मेंटेन करने का। कौन सा रिकॉर्ड मेंटेन करने का? पहला स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट रजिस्ट्रेशन। तो किसी के पास रजिस्ट्रेशन होता है, जैसे आप इसके पास चले जाओ, आ, आपका, आ, आपका जो रजिस्ट्रेशन होता है ट्रैवलिंग का, मतलब ड्राइविंग लाइसेंस का है, तो वो रजिस्ट्रेशन लेता है, राइट। फिर स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स कोई मेंटेन करता है कि भाई पीरियोडिकली स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स भेजता है। जैसे कि अगर आपका पोस्ट पेड है तो आपको एयरटेल या जियो या जो भी होगा वो आपको स्टेटमेंट भेजेगा। तो वो बंदे रिस्पॉन्सिबल होते हैं रजिस्ट्रेशन का रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए और स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करने के लिए। दूसरा क्या, पीरियोडिक रिटर्न। तो आप इनकम टैक्स रिटर्न ले लो, GST return ले लो, तो ये जो GST का पोर्टल है ये इसको रिकॉर्ड करके रखता है कि ये बंदे ने इतना रिटर्न फाइल किया, इनकम टैक्स में इतना किया, GST में इतना किया, तो वो बंदे को अपना Information return फाइल करना पड़ेगा। तो इसमें बहुत सारे हैं, जैसे एग्जांपल के तौर पे बैंक है तो बैंक वाले तो हर एक का ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड रखते हैं, तो वो भी Information मेंटेन करता है ना, आपने पूरे साल में कितने ट्रांजैक्शन किया कौन रिकॉर्ड करता है, बैंक वाला, तो he is also maintaining the information. फिर क्या आता है, इलेक्ट्रिसिटी, आपने इलेक्ट्रिसिटी कितना कंज्यूम किया, अगर आपने इलेक्ट्रिसिटी का बिल देखा होगा तो उसके ऊपर लिख के आता है कि आपने ये मंथ में कितना कंज्यूम किया, लास्ट मंथ में कितना, और यही, अ, मंथ में लास्ट ईयर में कितना कंज्यूम किया, <coughs> वो सब आपको Information मिल जाती है। फिर और क्या आता है, transaction related to sale and purchase, exchange of goods and property, ये आपको पता होगा जब शेयर्स हम लोग बेचते खरीदते तो उसका भी रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ता है, तो डिपॉजिटरीज होती हैं, वो होते हैं। तो इनका मतलब ये है कि Information return कौन फाइल करता है, कोई भी बंदा जो रिकॉर्ड मेंटेन करे, क्या करे, रिकॉर्ड मेंटेन करे, चाहे वो रजिस्ट्रेशन का रिकॉर्ड हो, चाहे वो रिटर्न फाइलिंग का हो, चाहे वो बैंक अकाउंट हो, चाहे वो इलेक्ट्रिसिटी हो, चाहे वो सेल और परचेज का हो, तो वो बंदे को, वो बंदे को रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। और कौन सा रिटर्न, Information return. तो अगर आपको कोई पूछे कि Information return क्या होता है, तो जो बंदा Information को रिटेन करता है, Information अपने पास रखता है, उसको ब-, टाइम टू टाइम अपना रिटर्न फाइल करके बताना पड़ता है कि मेरे पास इतनी Information है। अब ये बंदे कौन हो सकते हैं, तो पहला बीइंग ए टैक्सेबल पर्सन, कोई एक टैक्सेबल पर्सन भी होता है क्योंकि वो बिजनेस कर रहा है तो अपना रिकॉर्ड मेंटेन करेगा। उसके अलावा लोकल अथॉरिटी है, वो भी Information मेंटेन करती है। इनकम टैक्स अथॉरिटी है, वो इनकम टैक्स का रिकॉर्ड मेंटेन करती है। फिर बैंकिंग कंपनी है, वो बैंक का रिकॉर्ड मेंटेन करती है। फिर रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज है, जो शेयर्स का सब कितने डीमैट अकाउंट ओपन हुए वो सब का Information रखती है। फिर डिपॉजिटरी है, वो शेयर्स का Information रखती है, किस बंदे के नाम पे कितने शेयर्स अलॉट किए गए हैं। फिर आता है officer of Reserve Bank of India, Reserve Bank of India record maintain करती है। और GSTN, ये आपको पता है goods and service tax network, ये Information मेंटेन करती है। और लास्ट वन, कोई भी पर्सन जिसको गवर्नमेंट ने ऑथराइज किया है, स्पेसिफाइड किया है, वो बंदा। तो यहाँ पे बोलने का मतलब क्या है कि अगर आप रेस्पॉन्सिबल हो, क्या हो, अगर आप रेस्पॉन्सिबल हो कोई Information को रखने के लिए, तो आपको Information return फाइल करना पड़ेगा। आपको क्या फाइल करना पड़ेगा, Information return. अब आप बोलेंगे सर हम लोग तो GST कर रहे हैं तो ये नाम क्यों आया, ये सिर्फ आपको एक्सप्लेन करने के लिए मैंने बताया। तो यहाँ पे हम लोग का ये goods and service tax network है, ये सब Information रखेगा। या किसी बंदे को गवर्नमेंट ने बोला है कि आपको GST का ये Information देना है, तो उसको Information return फाइल करना पड़ेगा।
ये सिर्फ एक्सप्लेन करने के लिए आपको बताया है, आपको सिर्फ GST पे फोकस करना है कि GST के अंदर अगर आपको कोई इंफॉर्मेशन मांगा तो उसका रिटर्न आपको सबमिट करना पड़ेगा, और अगर आपने वो रिटर्न फर्निश नहीं किया तो आपको Penalty लगेगी। कितनी Penalty लगेगी यहाँ पे है, तो Penalty कितना है तो वो बताएँगे, तो आपको टाइम दिया जाएगा। तो अगर आपने टाइम पे फर्निश कर दिया within the time specified under section 150 तो कोई Penalty नहीं लगेगी। आपको बोला 2 महीने में दे दो, आपने दे दिया, आप अच्छे बंदे हो, नो Penalty. लेकिन आपने फर्निश नहीं किया तो कमिश्नर ड्यू डेट के बाद कमिश्नर या ऑफिसर रहेगा, वो आपको एक नोटिस देगा, नोटिस देगा, बोलेगा अब आप पे करो, स्पेसिफाइड पीरियड में आपको रिटर्न फाइल करना है और जो भी Penalty हो पे करो। यहाँ पे पे नहीं आएगा, it should, uh, furnish the return which should not exceed 90 days. तो जब ये ऑफिसर और कमिश्नर अपना नोटिस देगा तो उसके अंदर एक पीरियड मेंशन करेगा, 15 दिन, 20 दिन, 30 दिन, 40 दिन, 60 दिन, 90 दिन, इतने दिन के अंदर अंदर आपको Information return फर्निश करना पड़ेगा। लेकिन वो पीरियड कितना होना चाहिए, वो 90 डेज के ऊपर नहीं जाना चाहिए। कितना? वो 90 डेज के ऊपर नहीं जाना चाहिए। अगर आपने 90 डेज में कर लिया तो ठीक है, नहीं किया, if not paid within the specified notice period then penalty is as follows. तो Penalty लगेगा। कितना Penalty लगेगा? समझो आपको 40 दिन का टाइम दिया, 40 दिन तक आपने वो फर्निश नहीं किया तो आपको Penalty कितने दिन से लगेगा? 41 डेज से लगेगा, पर डे के हिसाब से। पर डे आपको 100 रुपीज और मैक्सिमम आपको 5000 लगेगा। तो जितना भी दिन Penalty आएगा आपका पीरियड का, उसको 100 से मल्टीप्लाई करने का और मैक्सिमम 5000 तो आपको पे करना ही है। यहाँ पे देखो एग्जाम्पल दिया है, a period mention in the notice is 40 days, तो person still not furnish the return, then penalty is from 41 day till तस टिल सच फेलियर कंटिन्यू। तो 41 डेज से समझो 50वें दिन किया तो 41 से 50 डेज कितना आता है? 10 डेज आता है। तो 10 डेज इंटू वन था, वन हंड्रेड, वन थाउजेंड आएगा। लेकिन मैक्सिमम कितना? आप 5000, इससे ज़्यादा होगा तो सिर्फ मिनिमम 5000 भर के छोड़ देने का। तो ये आपका Information था, पेन, अ, Penalty था कि अगर आपने Information return फर्निश नहीं किया तो ये आपको, अ, Penalty लगेगा। आई होप आपको ये समझ में आया। इसका सोर्स आप CBIC के वेबसाइट पे जाके भी ले सकते हैं। यहाँ से हम लोग ने इसका, अ, Information लिया है और आपको ये एक्सप्लेन किया है। तो आप इसको गो थ्रू करो, कुछ डाउट आएगा तो प्लीज़ कमेंट। तो एक बार फिर से बता दूं एक मिनट के अंदर, Information return ये जो सेक्शन 123 है ये क्या बोलता है कि जो भी बंदा Information रिकॉर्ड मेंटेन के लिए लाइबल है उसको रिटर्न फाइल करना पड़ता है। तो रिटर्न फाइल करेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, नहीं करेगा तो Penalty आएगा। कितना आएगा? 100 रुपीज़ पर डे, मैक्सिमम कितना? 5000। तो पीरियड बोलेगा कि इतने दिन में फर्निश करो, आपको बोला जाएगा। किया तो ठीक, नहीं किया, नहीं किया तो आपको टाइम देगा, लेकिन वो टाइम 90 डेज के ऊपर नहीं जाना चाहिए। जैसे ही वो टाइम खत्म हुआ नेक्स्ट डे से Penalty चालू 100 रुपीज़ के हिसाब से। ठीक है, तो आप गो थ्रू करो, कुछ डाउट आएगा तो please comment and please like and subscribe for more videos. Thank you.